21 अक्टूबर वर्ष 1943 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में आज़ाद हिंद, जिसे अर्जी हुकूमत आज़ाद हिंद के रूप में भी जाना जाता है, के रूप में अस्थायी सरकार की स्थापना की घोषणा की। जी हाँ, आप सुन रहे हैं Civil Panda ऑडियो आर्टिकल, जिसमें आज हम बात करेंगे Azad Hind Fauj की। 1944 में आज ही के दिन यानी कि 9 जुलाई 1944 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस जी ने भारत को ब्रिटिश शासन से स्वतंत्र कराने के लिए Azad Hind Fauj का नेतृत्व स्वीकार किया था। इसे imperial Japan, Nazi Germany, Italian Social Republic और उनके सहयोगियों की पोलार पावर्स का समर्थन प्राप्त था। This respected freedom fighter started the struggle to free India from British rule under the flag of the provisional government in exile during the later part of World War II. So let us talk about the background. Subhash Chandra Bose को इस बात का फुल कॉन्फिडेंस था कि आर्म्ड कंफ्लिक्ट ही भारत को स्वतंत्र कराने का एकमात्र तरीका है। 1920 और 30 के डिकेड में वह इंडियन नेशनल कांग्रेस के रेडिकल पार्टी के लीडर रहे। 1938-39 में कांग्रेस प्रेसिडेंट बनने की राह पर आगे ही बढ़ रहे थे, लेकिन महात्मा गांधी और कांग्रेस नेतृत्व के साथ डिफरेंसेस के बाद उन्हें हटा दिया गया। उनकी अस्थायी सरकार के अंतर्गत विदेशों में रहने वाले भारतीय एकजुट होने लगे थे। इंडियन नेशनल आर्मी ने Malaya that is present Malaysia and Burma that is present Myanmar में रहने वाले इंडियन डायस्पोरा यानी कि प्रवासी भारतीय, former prisoners and thousands of volunteer civilians को अट्रैक्ट किया। अस्थायी सरकार के तहत बोस राज्य के मुखिया, प्रधानमंत्री और युद्ध तथा विदेश मामलों के मंत्री भी थे। कैप्टन लक्ष्मी सहगल ने महिला संगठन की अध्यक्षता की, जबकि एस ए अय्यर ने प्रचार और प्रसार विंग का नेतृत्व किया। क्रांतिकारी नेता रास बिहारी बोस को सुप्रीम एडवाइजर अपॉइंट किया गया था। जापानी कब्जे वाले अंडमान और निकोबार आर्चिपलागो में भी प्रोविजनल गवर्नमेंट यानी कि अस्थायी सरकार बनाई गई थी, लेकिन 1945 में ब्रिटिशर्स द्वारा इन आइलैंड्स पर पुनः कब्जा कर लिया गया। The death of Bose was seen as the end of Azad Hind movement. World War II also ended in 1945 with the defeat of the polar powers. Certainly, the role of Azad Hind Fauj or Indian National Army was instrumental in promoting India's struggle for independence. Thank you so much. जुड़े रहिए Civil Panda के साथ।